हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे जो बॉर्डर बटालियन का एग्जाम हुआ है उसके एनालिसिस को लेके। आज मेन जो थे, जो आदमी थे या जो लड़के थे, उनका एग्जाम था। वुमेन का ये ऑलरेडी एग्जाम कंडक्ट हो चुका है, जिनका रिजल्ट भी आउट हो चुका है। कट ऑफ उसका बहुत अच्छा खासा गया था। अभी हम लोग पूरी डिटेल बात करेंगे आज के पेपर के ऊपर, फिर बात करेंगे कि यहाँ पे कट ऑफ क्या जा सकता है। जो लोग ये चैनल पहली बार देखें, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ अगर आप लोग जे एंड के से हैं और अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, जैसे बॉर्डर बटालियन के जो बच्चे थे, अगर आप लोगों ने वी एल डब्ल्यू या कोई एग्जाम अप्लाई किया है तो आप लोगों को ये सारे के सारी क्लासेस, कोर्सेज हमारी ऐप पे मिल जाएंगे। आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। अगर आपको कोई भी क्वेरी आप इस नंबर पे व्हाट्सएप या फिर आप हमें मेल करके बता सकते हैं। तो चलिए आप बात करते हैं आज के एग्जाम के ऊपर। छब्बीस तारीख थी, आज का एग्जाम था, एक्सेशन डे भी था, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन आज साइन किया गया था, जिसके लिए आज जम्मू कश्मीर में तो वैसे छुट्टी थी। तो पहले हम बात करेंगे डायरेक्ट पेपर को लेके। आप लोग पेपर का एक आइडिया लगा सकते हैं क्वेश्चंस को देख के। पेपर का लेवल अगर मैं बात करूं ओवरऑल लेवल की, तो पेपर का लेवल था इजी टू मॉडरेट, ठीक है। पेपर का लेवल आपका डिफिकल्ट नहीं था किसी भी एंगल से, जिससे कि जो आपका कट ऑफ है उसमें आपको जो चीजें हैं वो बहुत सारी देखने को मिलेगी। नो डाउट वैकेंसीज काफी ज्यादा हैं इसमें, बट एग्जाम का लेवल जो था वो इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, जिसकी वजह से आप लोगों को यहाँ पे कट ऑफ में थोड़ी वेरिएशन जो है वो देखने को मिल सकती है। अब क्वेश्चंस आप लोग देख सकते हैं। पहला फिफ्टीन प्रेसिडेंट पूछा गया है रिपब्लिक ऑफ इंडिया के बारे में। इसके अलावा अगर हम बात करें जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट से क्वेश्चन था कि ये किस साल में पास किया गया था। क्वेश्चन बेसिक ही थे, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं थे। आ, इसके अलावा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में पूछा गया था, कितने वेदास हैं। ज्यादा जो अगर आपको बात करें, जो अगर इस पेपर की अगर मैं बात करूं, जिस किसी भी बच्चे ने इसकी तैयारी अगर करी है अच्छे खासे एग्जाम्स को लेके, जैसे हमारे यहाँ पे जितने भी एग्जाम्स हुए थे, अगर कोई भी बच्चा उसकी तैयारी कर रहा है, उन एग्जाम्स को टारगेट करके कर रहा है, तो उसका ये पेपर बहुत हद तक अच्छा गया होगा। जैसे अभी हम लोगों ने एक सीरीज करवाई थी 500 प्लस मॉडर्न History के क्वेश्चंस की, उसमें आप लोगों को दोनों क्वेश्चंस ये देखने को मिल जाएंगे। वंदे मातरम भी हम लोगों ने वहां डिस्कस करा था। पहला गवर्नर, ये भी अगर मैं आपको बात कर रहा हूँ यहाँ पे जो जो पढ़ाया गया ये भी आपको पढ़ाया गया। फर्स्ट गवर्नर कौन है, ये तो वैसे भी बेसिक क्वेश्चन थे। रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का तो सारे जे एंड के को पता ही होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें type of resource is iron ore, ये क्वेश्चन पूछा गया था। आ, अगर कुछ क्वेश्चंस लेकिन इसमें अच्छे लेवल के भी थे, ठीक है, जिसमें प्रोजेक्ट टाइगर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ऐसा नहीं था कि ओवरऑल पेपर बहुत बेसिक डाल दिया गया था, मेजोरिटी पोर्शन वाज इजी। कुछ क्वेश्चंस बीच में मॉडरेट थे, हाँ बीच में पांच दस क्वेश्चन डिफिकल्ट लेवल के भी थे, कंफ्यूजिंग भी थे बीच में कुछ कुछ क्वेश्चंस। जैसे पहले होम मिनिस्टर कौन थे आ, हमारे आ, इंडिया के, ये पूछा गया है। इसके अलावा अगर मैं ये एक जर्नल आप लोगों को भी बता रहा हूँ जो बाकी एग्जाम्स की भी तैयारी कर रहे हैं, नो डाउट एजेंसी अलग होगी, बट एक आइडिया अगर आपको इनके आंसर्स आते हैं तो इसका मतलब कि आपकी तैयारी अच्छी चल रही है।
जैसे ये क्वेश्चंस भी अभी रिसेंटली जो डिस्कस किए हैं 500 MCQs की सीरीज में, Swaraj is my birth right किसके द्वारा कहा गया था कि और मैं इसको लेके रहूंगा। कॉमनवेल्थ गेम 2022 की कहां पे हुई थी, बर्मिंघम में हुई थी। इसके ऊपर भी आपको जो करंट अफेयर्स मिलते थे बेसिक उसमें था, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था। लार्जेस्ट वीट प्रोड्यूसिंग स्टेट पूछी गई है। इसके बाद करंट लोक स्पीकर पूछ, लोकसभा के स्पीकर पूछे गए हैं। हाँ, बॉर्डर बटालियन का जैसे पेपर था तो क्वेश्चन यहाँ पे इस तरीके से भी था कि कौन सी कंट्री है, है जो कि हमारी साथ बॉर्डर शेयर नहीं करती। तो इजी था, नेबरिंग कंट्रीज में यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल गया, इराक दिखा हुआ था। ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर पूछा गया था यहाँ पे। इसके अलावा गूगल के सीईओ पूछे गए थे, ठीक है। बेसिक क्वेश्चन है, अगर कोई बच्चा मान लो न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ता, अगर वो डेली बेसिस पे अपडेटेड रहता है तो वो भी इस पेपर में बहुत अच्छा करके आ सकता था। इस लेवल का ये पेपर था। अब यहाँ पे बात आती है कट ऑफ को लेके। मैं एक बार ओवरव्यू यहाँ पे आपको जल्दी से दे दूंगा, जो क्वेश्चंस बहुत अच्छे थे वो भी आपको बता दूंगा। जैसे पावर हाउस ऑफ सेल क्या है, बेसिक क्वेश्चन है। लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है, स्किन है। बेसिक क्वेश्चंस थे, ज्यादा डिफिकल्ट इसको नहीं बनाया गया था पेपर को। इस लेवल का बनाया गया था कि जो कोई भी बच्चा अगर अच्छी तैयारी करके आ रहा है वो इसको आसानी से अटेम्प्ट कर सकता था। अब कॉमन कौन सा ऐसा कंट्री है जो कि कॉमनवेल्थ नेशन का पार्ट नहीं है, ठीक है, इसको पूछा गया था। अगर आप लोग कॉमनवेल्थ गेम्स देखते हैं तो आप इसका आंसर यहां से भी कर सकते हैं कि यूएसए इसका आंसर हो सकता था। हवा महल कहाँ पे is found in, किस जगह पे देखने को मिलता है। अब कश्मीर किसके नाम पे रखा गया, बेसिक, जब मैंने पहला लेक्चर दिया है History of Jammu and Kashmir का, उसका पहला क्वेश्चन है ये, ऋषि कश्यप के नाम पे ये रखा गया था, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं, आप लोगों के सामने है एंशिएंट नाम पूछा गया है वितस्ता का, ये भी मैंने आपको डिस्कस किया है। बेसिक जो History of Jammu and Kashmir है उसका है। सन टेम्पल जो कश्मीर में है वो किसके द्वारा किया गया था, मार्टन टेम्पल या जो भी यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलता है। The name Surya Putlis dedicated to the Putri यहाँ पे है, सॉरी, ठीक है, सूर्यपुत्री तवी जो जम्मू से है उसको पता है। देखो क्वेश्चन जो जे एंड के के रिलेटेड पूछे गए हैं ना, History के या जो भी क्वेश्चन है बेसिक है, ऐसा नहीं है कि इन डेप्थ पूछे गए हैं, बहुत बेसिक पूछा गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे जैसे जन्माष्टमी के बारे में पूछा गया है कि किसके बर्थ एनिवर्सरी को मनाया जाता है, लॉर्ड कृष्णा, बेसिक क्वेश्चन है। कितने डिस्ट्रिक्ट हैं जम्मू कश्मीर यूटी के, अब ये अगर आप लोगों ने नो your district पढ़ा तो आप लोगों को तो इसका आंसर वैसे भी कर देंगे। 20 हैं, पहले 22 थे, दो हट गए हैं। आर्मी डे कब मनाया जाता है, महाराजा हरि सिंह ने जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन था वो किस डेट को साइन किया था, जब आप लोग पेपर देने गए हो उसी डेट को साइन किया गया था। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर क्वेश्चन है, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल सेल के ऊपर क्वेश्चन है। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें सेकंड एलजी के बारे में पूछा गया है कि कौन है, मनोज सिन्हा है, पहले गिरीश मुर्मू थे। बेसिक लेवल अभी तक जो हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते आ रहे हैं, ज्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत बेसिक है। इसमें कोई भी चीज ऐसी नहीं है कि आपको आ, बहुत मुश्किल आया हो। अभी तक ऐसा कोई भी एक आधा क्वेश्चन मेरे को भी अभी तक नहीं देखने को मिला। जैसे वुलर लेक के लिए पूछा गया है। अब ये क्वेश्चन ऐसे हैं कि अगर किसी ने कभी पढ़ा भी नहीं है वो भी इनके आंसर करके आ सकता है पेपर में। अगर ये तो थी बात, चलो जीके सेक्शन में बहुत सारे क्वेश्चन बहुत बेसिक थे, बहुत ही इजी थे। नेशनल स्पोर्ट के ऊपर पूछा गया है, जैसे देखने को मिल रहा है नेचुरल न्यूट्रल सोल्यूशन का क्या होता है, पीएच वैल्यू, बेसिक क्वेश्चन थे। अब थोड़ी सी बात यहाँ पे मैं कर लेता हूँ कंप्यूटर या बाकी सेक्शंस के बारे में। जैसे एमएस वर्ड की कमांड क्या है, यहाँ पे पूछा गया कॉपी करने के लिए। देखो कंप्यूटर की बात हो, History की बात हो, जम्मू कश्मीर की बात हो, साइंस की बात हो, जिस चीज की भी बात हो, क्वेश्चंस का लेवल यहाँ पे नहीं बढ़ा। एचसीएफ सिंपल आपको तीन नंबर दिए हैं और पूछा है कि बताओ हाईएस्ट आपका कॉमन फैक्टर इसमें से कौन सा निकलेगा, यानी कि बेसिक क्वेश्चन था। मैथ की भी अगर यहाँ पे बात की जाए, एलसीएम निकालने के लिए कहा गया, दो नंबर आपको दिए हैं। इसके अलावा एवरेज के भी अगर बात की जाए, मैंने एवरेज का इनफैक्ट आपको थोड़ा सा हाई लेवल करवाया हुआ है, ये तो बेसिक टाइप में आता है कि आपको बस ऐड करके सम अपॉन नंबर करना था, बेसिक था। परसेंटेज का क्वेश्चन भी यहाँ पे बेसिक ही आया हुआ है। Find selling price when cost price is 56.25 और गेन आपको दी है। अब ये क्वेश्चन थे यहाँ पे। तो पेपर का लेवल ओवरऑल बहुत अच्छा नहीं, मतलब अच्छा इस सेंस में कह रहा हूं कि जब कभी भी पेपर इजी हो जाता है ना तो उसका कट ऑफ अपने आप बढ़ जाता है। ये चीजें आप लोगों को तो मेरे से ज्यादा अच्छे से पता चल गई होंगी अब तक कि जब भी पेपर का लेवल इजी होता है तो ये जो इसका कट ऑफ है वो बढ़ता है। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये जो सीरीज के क्वेश्चन आए हैं बेसिक, बहुत बेसिक थे, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे अच्छे भी थे। अब जैसे देखो दो है, एक है, हाफ है, वन बाय फोर है, इसको क्या किया गया, आधा आधा किए करते जा रहे हैं, वन बाय टू से मल्टीप्लाई करके वन बाय एट इसका आंसर है। ठीक है, अब यहाँ पे बेसिक क्वेश्चंस थे। कट ऑफ की बात जब मैं यहाँ पे करूंगा, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे थोड़ा सा हिल जाएंगे, थोड़े से बच्चे घबरा जाएंगे। देखो विमेन का कट ऑफ आपका अप्रोक्सीमेट, अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद 74 के करीब था। वहीं अगर मैं बात करूं इस पेपर का कट ऑफ अगर आप लोग पूछेंगे कि कितना जाएगा, अब जैसे ये एनालॉगी जो अगर आप, अगर आप लोगों ने पढ़ी है, जो मैंने आपको पढ़ा बताई थी कि अब जैसे करनाल इंडिया है तो कौन सी जगह है यहाँ पे जो आपको यहाँ पे होगा। बेसिक क्वेश्चन है कि आपको इनके बीच में रिलेशन फाइंड करके आपको यहाँ पे बताना है। अगर आपको यहाँ पे पता है तो आप इसका आंसर कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन पूछा गया कि कितने नंबर ऐसे हैं जो 200 और 600 के बीच में जो 4, 5 और 6 से डिविजिबल होंगे। अब बात करता हूं यहाँ पे मैं कट ऑफ को लेके, ज्यादा इसकी पेपर के ओवरऑल अगर एनालिसिस अगर आप लोग पूछेंगे, पेपर का जो एग्जाम का लेवल था वो आपका इजी टू मॉडरेट था। लेवल की अगर आप लोग बात करोगे तो इजी टू मॉडरेट था। पेपर में क्वेश्चंस, हमारा जो Mock Test था उसमें फिर लेवल बहुत अच्छा था उसका पेपर, लेकिन आपका इजी टू मॉडरेट था। अगर अब आप लोग बात करेंगे Expected Cut Off की, देखो Expected Cut Off की बात अगर मैं यहाँ पे करूं तो जितना विमेन का गया है आप लोग मान के चलिए उसी के इर्द गिर्द ये घूमेगा।
उससे कम नहीं होगा। जहां तक मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा बढ़ेगा ही, क्योंकि कुछ बच्चों को मैं जानता हूँ कि जो काफ़ी देर से तैयारी कर रहे हैं, अच्छी तैयारी कर रहे हैं, बट आई होप इससे थोड़ा सा कम ही जाए। लेकिन पेपर का लेवल काफ़ी ईजी था, बच्चों ने बहुत अच्छा किया भी है और जहां तक मुझे सुनने में आ रहा है शायद इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो चलो, अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं बन रहे हैं, अगर आप लोगों के ने तैयारी इसकी करी है अच्छे से भी, तो आपको यहाँ पे बताऊंगा कि आप आने वाले एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हो। थोड़ा सा एफर्ट और डालो, पेपर की तैयारी को छोड़ना मत, तैयारी करते चलो। तो ये एक एनालिसिस था आज के पेपर का। तो मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ। जो लोग इस चैनल पे नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना कि आपका एक्सपेक्टेड स्कोर क्या बन रहा है, कि आपके कितने मार्क्स यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के आ जाएंगे इस पेपर के बाद। क्योंकि 74 प्लस माइनस 2 मैंने इसलिए बोला है क्योंकि पेपर में बहुत सारे 50-60 क्वेश्चन ऐसे थे जो इजीली डुएबल थे, जिसको कोई किसी ने अगर कभी नहीं पढ़ा तब भी वो इसको आंसर कर सकता है। 50-60 नहीं तो 50 क्वेश्चन तो सीधा सीधा यहाँ पे थे ही थे जिसको कोई भी आंसर कर सकता है, और ये कॉमन सेंस पे पूछे गए थे। इसके लिए अगर आप लोगों ने कभी पढ़ा भी नहीं है तब भी आप इसका आंसर कर सकते हैं। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, see you soon, bye bye, take care, all the best. और जल्दी ही मैं आपको बता दूं, जो हमारी क्लासेस चल रही थी, जैसे 500 प्लस Mcqs मैंने जो आपको जैसे मॉडर्न History के करवाए, जितने भी क्वेश्चन इसमें है वो सारे कवर हैं। अभी जो हमारी क्लास चल रही थी 1000 प्लस ज्योग्राफी के जो Mcqs थे उसको थोड़ा सा आपका टाइम लगेगा, कल से हम इसको वापस से रिस्टोर कर देंगे। इसी चैनल पे लाइव क्लास चलती है 9 बजे, तो साथ जुड़ जाइए। मिलते हैं जल्दी कल नए लेक्चर के साथ। अगर अगर आपको इनमें से कोई किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें एक बॉर्डर बटालियन भी था, फाइनली एक पेपर आपका यहाँ से हट गया है, अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे। ओके गाइस, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, good night.